हरियाणा बीजेपी में मचा घमासान। हरियाणा में बीजेपी की लड़ाई एक बार फिर खुलकर आई सड़कों पर। सीएम खट्टर को भी आंखें दिखा रहे हैं भाजपा के नए नवेले चौधरी। एक दूसरे पर खुलकर आरोप लगा रहे हैं बीजेपी नेता। बीजेपी नेताओं ने ही मांगा बीजेपी मंत्री का इस्तीफा। मीडिया के सामने एक दूसरे को नंगा करने में लगे हुए हैं भाजपा के नेता। घुसखोरी से सारा जुड़ा है मामला। हरियाणा उत्सव के लिए भंवर सिंह के साथ अनिल खत्री की स्पेशल रिपोर्ट। हरियाणा भाजपा में एक बार फिर बगावत की आग सुलगने लगी है। भाजपा के बड़े नेता एक दूसरे पर खुलकर कीचड़ उछालने में लगे हुए हैं। भाजपा में लगी आग की लपटें प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ तक पहुंच गई हैं। भाजपा के नए नवेले चौधरियों ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को भी आंखें दिखानी शुरू कर दी हैं। भाजपा के नए नवेले चौधरी उसी कहावत को सच्चा सिद्ध करने में लगे हुए हैं, जिस थाली में खाया उसी में छेद कर दिया। ताजा मामला हरियाणा सरकार में सामाजिक न्याय मंत्री ओम प्रकाश यादव और नगर पालिका और नगर परिषदों के नए नवेले प्रधानों के बीच छिड़ा हुआ है। याद रहे कि कुछ दिन पहले खट्टर सरकार ने नए नवेले अध्यक्षों से डीडी पावर वापस लेने के लिए एक पत्र जारी किया था, जिसका नए प्रधानों ने जोरदार विरोध भी किया था। सरकार के इस फैसले के खिलाफ पूरे प्रदेश के नगर पालिका और नगर परिषदों के प्रधानों ने जींद में एक सामूहिक बैठक की। पत्रकारों से बातचीत करते हुए यूनियन की प्रदेश अध्यक्ष ने सरकार को कड़ी चेतावनी देते हुए कहा था कि सरकार उन्हें सामूहिक इस्तीफा देने के लिए मजबूर कर रही है। वहीं सरकार के इस फैसले का समर्थन करते हुए मंत्री ओम प्रकाश यादव ने ज्यादातर नगर परिषद और नगर पालिकाओं के चेयरमैनों पर घूसखोरी का बहुत बड़ा आरोप जड़ दिया। उन्होंने मीडिया के सामने साफ-साफ कह दिया कि रिश्वत देने वाले ठेकेदारों का बिल चेयरमैन हाथों हाथ पास कर देते हैं और रिश्वत ना देने वालों के बिल कई कई महीने तक लटकाए रखते हैं। मंत्री ओम प्रकाश यादव ने मीडिया पर भी कटाक्ष करते हुए कहा कि जब चेयरमैन घूसखोरी करते हैं तो ज्यादातर मीडिया वाले भी अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। मंत्री के घूसखोरी वाले ताजा बयान से प्रदेश के चेयरमैनों को सीधे मिर्ची लगी है। मंत्री के इस बयान से जलती आग में घी डालने का काम किया है, जिसके बाद चेयरमैनों की प्रदेश अध्यक्ष ने मीडिया से बात करते हुए मंत्री को पागल करार दिया और उन्होंने मंत्री से सख्त लहजे में माफी मांगने या मंत्री पद से इस्तीफा देने की मांग कर डाली।